अमेरिका के फ्लॉरीडा में फायरिंग 17 स्कूली बच्चों की दर्दनाख मौत अमेरिका के फ्लॉरीडा के पार्क लेंड में एक स्कूल में हुई फायरिंग में कम से कम 17 स्कूली बच्चों की मौत हो गई कई के घायल होने की खबर है आरोपी हमलावर स्कूल का ही पूर्व छात्र बताया जा रहा है जिसे स्कूल से निकाल दिया गया था इस्थानी अधिकारियों के मताबिक आरोपी निकोलेस ने स्कूल में फायर अलाम बजाया जिसे लेकर अफरा तफरी के हालात हो गए उसके बाद उसने ताबर तोड फाइरिंग शुरू कर दी कई बच्चों ने क्लास्रूम में छिपकर अपनी जान बचाई पुलिस ने हमलावर को गिरफतार कर लिया है